तो आप क्या ये मसूस करते हैं कि भारत में ये समय आ गया है ये लाश्टी आश्टर पर चंसंख्या नियंकरन के लिए एक ठोज कानून बनाया जाए या सिर्फ एवियरनेस इंग काम किलाएगा आपका क्या विचाना एक बार हम आपको बहुत साफ साफ करें जो राज जो करना चाहिए अपना करें लेकिन हमारा बहुत साफ साफ हो पिर जन संख्या नियंत्रन के लिए अगर आप सिर्फ कानून बना करके को उसका उपाय करेंगे ये सभी ठीक से संभव नहीं है आप चाइना का पता कर लिए एक से दो किया अब दो के बाद भी क्या हो पुरे तोर पर पढ़ी रहेंगी तो इतनी जागरती आती इतना कॉंससनेस होता है कि अपने आप प्रजनंदर घटेगा और आप तो जान रहें सुरू से हम लोग इसके लिए काम कर रहे थे और उसी में जो आपने कहा जो इसका जो इतना जादा इस पर रिसर्च हुआ सर्वे किया गया देखा गया और देखा गया कि जब पती पत्नी में पत्नी मैट्रिक पास है तो देश भर का एवरेज प्रजनंदर दो था और बिहार में भी वही किया गया तो पताचलत हुई है लेकिन अगर प्लस टू तक पढ़ी हुई है इंटर पास है तो देश का उस जादा है आप जानते ही तो देखिए इससे काम शुरू करते करते घटते घटते चार के उपर था अब उससे घटते घटते तीन के पास पहुंच गया लेकिन ये पूरे तोर पर होगा तो हमको पूरा भरूसा है कि 40 तक हमको जो लगता है मेरा अपना व्यक्ति कर जो हम पूर इसी पर काम करें लेकिन बहुत नोग रखता खाली कानून बना देंगे और उससे हो जाएगा तो वो तो अपना सोच है अपना हम लोगों का सोच बहुत साफ है कि कैसे हम कर सकते हैं प्रजदंदर का और इसमें कोई का हो सब परी असर पढ़ेगा जब महिलाएं बिल्कुल पढ़ी लिखी होंगी तो आप देख लिजिए कोई का होता पता करें तो इस में और इखा दुक्रा तो होता ही नौजे कभी कभी तो आप देखेंकि पढ़े लिखन लोग पैदा की है तो नहीं मान करके चलिएगा कि हम तो कोई कानून के बहुत पक्ष में नहीं है तो कुछ तो कर सकता है लेकिन maximum आग यह नहीं कोई कह सकता दावा कर सकता है कि हर परिवार में जो हम भूल रहे हैं कि प्रजद अंदर अबर और प्रजद अंदर अटे लेकिन यह दावा हम नहीं कर सकते हैं कि हर एक परिवार में कम ही कर लें लेकिन कुल मिला करके ज्यादा से ज्यादा में कम है तो कुल मिला करके प्रजद अंदर घटेगा तो इसलिए हम लोगों का तो यहीं राय पाकी हमको तो अब अलग अलग राज दिका है लोगों का अप की से घटड़ा यह साधरन बात नी महुत अच्छी